हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारी चैनल Desi tips hindi में। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके शरीर में स्टोन हो गया है, पथरी हो गई है, तो चुटकियों में उसको कैसे हम पिघला कर बाहर निकाल सकते हैं। यहाँ पर आज हम पपीते का यूज़ करने वाले हैं। पपीते का हम इसलिए यूज़ करेंगे क्योंकि पपीते को सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद माना जाता है। पपीते को आयुर्वेद में एक औषधि के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। आपको बता दें कि सिर्फ पपीते को नहीं बल्कि इसके पत्ते जो होते हैं, इसके जो बीज होते हैं, उसका भी इस्तेमाल आयुर्वेद के उपचार के लिए किया जाता है। पपीते के सेवन से शरीर को कई स्वास्थ्य समस्याओं से भी बचाया जा सकता है। क्या आप ये जानते हैं? अगर नहीं जानते तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। पपीते की एक अच्छी बात यह है कि ये हर मौसम में दोस्तों आपको आसानी से तो मिल ही जाएगा, तो आप ये नुस्खा कभी भी साल भर में कभी भी यहाँ पर आप यूज़ कर सकते हैं। क्या दोस्तों आप ये भी जानते हैं कि पपीते में आपको mineral, vitamin, protein, energy, iron, calcium और मैग्नीशियम मिल जाता है, जो कि आपके शरीर को सेहतमंद रखने में बहुत ही सहायक होता है। पपीते को दोस्तों पेट के लिए एक बहुत ही अच्छी आयुर्वेदिक जड़ी बूटी मानी गई है। पपीते में एंटीबैक्टीरियल गुण मौजूद है जो हमारे डाइजेशन में मदद करते हैं। इसके साथ ही यह फूड पॉइजनिंग जैसी बीमारियों से लड़ने में भी हमारी मदद करता है। पपीते को सिर्फ सेहत के लिए नहीं बल्कि स्किन के लिए भी बहुत ही फायदेमंद माना जाता है। आजकल जो बहुत ही जो स्किन के जो प्रोडक्ट्स आते हैं उसमें भी दोस्तों पपीते का यूज़ होता आया है। क्या आप ये जानते थे या जानते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। ये दोस्तों आपकी इम्यूनिटी जो सिस्टम है उसको ये बूस्ट करता है, आपकी जो पाचन क्रिया है इसको भी ये बूस्ट करता है। पपीते में विटामिन सी और विटामिन ए पाया जाता है। विटामिन ए की कमी के कारण आंखों से जुड़ी जो समस्या होती है, आंखों के लिए विटामिन ए बहुत ही अच्छा माना जाता है। पपीते को डाइट में शामिल कर आप अपनी आंखों की जो रोशनी है उसको बहुत ही बढ़ा सकते हैं। कि आप ये जानते थे? पपीते की मदद से मोटापा भी आप कम कर सकते हैं, जो कोलेस्ट्रॉल है उसको भी आप कंट्रोल कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने पपीते के जो बीज है उसको निकाल ली है और गलबत्ते की मदद से आपको इसको क्रश कर देना है। हमारे यहाँ इसको गलबत्ता कहते हैं, आपका वहाँ इसका क्या नाम है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो ये देखिए हमने इसको अच्छी तरह से क्रश कर लिया है। अब आपको एक चम्मच ये जो पपीते के बीज जो आपने क्रश किए थे वो एक गिलास पानी में आप इसको ऐड कर दीजिए और अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इसमें दोस्तों आपको मिलाना होगा लेमन। लेमन हम इसमें इसलिए मिलाएंगे क्योंकि दोस्तों जो लेमन है, नींबू है, वो विटामिन सी का एक बेहतर अच्छा स्रोत है। साथ ही इसमें विभिन्न विटामिन्स और thiamine, riboflavin, niacin, vitamin B six और विटामिन ई की थोड़ी सी मात्रा यहाँ पर मौजूद रहती है। यह खराब गले, कब्ज, किडनी और मसूड़ों की समस्याओं में आपको बहुत ही राहत पहुंचाता है। साथ ही ब्लड प्रेशर और तनाव को कम करता है। त्वचा से जो रोग है, साथ ही लीवर की जो ये बीमारी है, उसमें भी ये बहुत ही अच्छी तरह से काम करता है। तो यहाँ पर हम लगभग डेढ़ से दो चम्मच ये जो नींबू का रस है वो इसमें हम ऐड करेंगे। तो आप भी इस तरह से ऐड कर दीजिए और इसको अब अच्छे से आपको मिलाना है। दोस्तों इसी बीच मैं आपको यहाँ पर ये भी बता दूं कि आपके शरीर में जो किडनी जो स्टोन होता है वो आपको स्टोन किस तरह से हो सकता है। तो आप भी अगर ख्याल रखेंगे तो आपके शरीर में भी कभी भी किडनी स्टोन नहीं होगा। दोस्तों डॉक्टर कहते हैं कि शरीर में पानी की कमी पथरी का मुख्य कारण है। दरअसल यूरिक एसिड पतला करने के लिए पर्याप्त पानी हमें चाहिए और ऐसा न होने से मूत्र जो है वो अधिक अम्लीय बन जाता है और ये जो अम्लीय गुर्दे की पथरी का बहुत ही बड़ा कारण बन सकता है। तो आप जितना हो सके दिन में उतना पानी पीजिए। तो ये जो आप पानी है, ये जो हमने यहाँ पर ये नुस्खा बनाया है वो आपको दिन में एक बार यूज़ करना है। सुबह जब आप फ्रेश हो जाए अच्छी तरह से बिल्कुल खाली पेट आपको इस नुस्खे का यूज़ करना है। मैं आपको बता दूं कि अगर आपके शरीर में फाइव एम एम से अगर कम पथरी है तो आप इसका दिन में एक बार यूज़ करें। फाइव एम एम से जो छोटी पथरी होती है तो आप इसका यूज़ सुबह करें। अगर आपके शरीर में फाइव एम एम से बड़ी है यानी कि सिक्स सेवन एट एम एम की जो पथरी होती है तो आप इसका यूज़ रात को सोने से पहले भी कर कर लीजिए और जब आप मॉर्निंग में जब आप फ्रेश हो जाए तो उसके बाद भी आप इसका यूज़ कीजिए। दो तीन दिन आप इसका नुस्खे का यूज़ करके देखें। तो दोस्तों आज का ये हमारा नुस्खा आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मैं मिलता हूँ किसी ऐसे ही नए नुस्खे के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।